Ekta Kapoor के सहारे के बिना इन एक्ट्रेस ने चमकाई अपनी किस्मत, TV Industry में दिखाया अपना दमखम। हेलो, आप देख रहे हैं First India Telly, मैं हूं रजनी दुबे। कहा जाता है Ekta Kapoor TV Industry की क्वीन है और जिस पर अपना हाथ रख दे रातों रात वो कहाँ पहुंच जाता है उसे भी यकीन नहीं होता है। जी हाँ, Ekta Kapoor की जिस पर नज़र पड़ी उसकी किस्मत चमक जाती है, एक से बढ़कर एक उसे टीवी शो मिलते हैं। लेकिन आज हम जिक्र कर रहे हैं TV Industry की उन एक्ट्रेसेस की जिन्होंने Ekta Kapoor का सहारा नहीं लिया बल्कि अपने दमखम पे TV Industry में अपना परचम लहराया है। तो चलिए आपको बताते हैं कौन-कौन है वो एक्ट्रेसेस। सबसे पहले शुरुआत करेंगे TV Industry की खूबसूरत एक्ट्रेस rubina dilaik से। जी हाँ, rubina dilaik ने शक्ति अस्तित्व के एहसास के जरिए खूब नाम कमाया, तो वहीं छोटी बहू में भी उन्होंने काफ़ी कमाल का काम किया था। इनका पहला शो Ekta Kapoor का नहीं था, बल्कि अपने टैलेंट के दम पर इन्होंने अपना परचम लहराया। अब बात करते हैं सोनारिका भदौरिया की। जी हाँ, देवों के देव महादेव के जरिए इन्होंने पार्वती बनकर खूब सुर्खियां बटोरी थी। दीपिका सिंह को तो आप जानते ही होंगे, दिया और बाती के जरिए उन्होंने लाखों करोड़ों दिलों को जीता है और इसी शो के जरिए उन्हें इतना नेम फेम मिला कि फैंस आज भी उन्हें याद करते हैं। सनाया ईरानी तो आपको याद ही होंगी, इस प्यार को क्या नाम दूं से फैंस में अपनी खास जगह बनाई थी। TV Industry की खूबसूरत और टैलेंटेड एक्ट्रेस hina khan, जो आज भी चर्चाओं में रहती हैं। ये रिश्ता क्या कहलाता शो से उन्होंने काफी नाम कमाया है। tejasswi prakash, जो नागिन सिक्स में नजर आई थी, जो Ekta Kapoor का ही शो था, लेकिन इनका शो स्वरागनी से ये काफी ज्यादा हिट हुई थी और रातों रात इस शो ने तेजस्वी को स्टार बना दिया था। ईशा सिंह इश्क का रंग सफेद से अपने करियर की शुरुआत की थी और आज TV Industry की एक जानी मानी एक्ट्रेस मानी जाती हैं। एरिका फर्नांडिस, जो कुछ रंग प्यार के ऐसे से TV Industry में डेब्यू किया था और आज उन्होंने TV Industry में एक अपना मुकाम बनाकर रखा है। शिवांगी जोशी को कौन नहीं जानता, अक्सर वो लाइमलाइट में बनी रहती हैं। अभी हाल में उनका शो बरसाते ऑफ एयर हुआ है, जिसमें वो कुशाल टंडन के साथ नजर आई थी, लेकिन ये रिश्ता क्या कहलाता से उन्हें वो पहचान मिली जो आज तक बरकरार है। तारक मेहता का उल्टा चश्मा के जरिए TV Industry में एंट्री की थी और आज सुरभि काफ़ी ज़्यादा हिट है। नागिन में भी नज़र आई थी Ekta Kapoor का जो शो है, लेकिन उनका पहला शो तारक मेहता का उल्टा चश्मा था। ये लिस्ट थी TV Industry की उन एक्ट्रेसेस की जिन्होंने अपने मेहनत से और अपने टैलेंट के दम पर एक मुकाम हासिल किया है। वेल, इस पर आपकी क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट करके ज़रूर बताएं। चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।